हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Jharkhand Update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को। दोस्तों इस सेशन में हम देखेंगे Jharkhand Current Affairs से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्नों को। दोस्तों इस वीडियो में हम शुरू करेंगे पांच इंपॉर्टेंट current affairs से, जिसकी व्याख्या भी देखेंगे। इसके अलावा देखेंगे पांच वन लाइनर्स करंट जो Jharkhand से रिलेटेड होंगे। और अंत में मैं आपसे पूछूंगा एक अभ्यास प्रश्न, जिसका जवाब आपको कमेंट में देना है। दोस्तों साथ ही आपको बता दें कि इस वीडियो का पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को और शुरुआत करते हैं पिछले वीडियो में पूछे गए अभ्यास प्रश्न से। आइए उस देखते हैं उस अभ्यास प्रश्न को और उसकी व्याख्या को। दोस्तों प्रश्न था, हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल्स के शिक्षकों को इलाज के लिए सरकार कितने रुपए देने का निर्णय लिया है? ऑप्शन ए दो लाख रुपए, ऑप्शन बी तीन लाख रुपए, ऑप्शन सी चार लाख रुपए अथवा ऑप्शन डी साढ़े चार लाख रुपए। इसका सही उत्तर है दोस्तों तीन लाख रुपए। यानी हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल्स के शिक्षकों को इलाज के लिए अब Jharkhand सरकार तीन लाख रुपए देगी। आइए इसके बारे में भी डिटेल में जानते हैं। आपको बता दें कि Jharkhand के हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल्स के शिक्षकों को इलाज के लिए सरकार तीन लाख रुपए देने का निर्णय लिया है। इसके लिए शिक्षक कर्मचारी कल्याण कोष समिति यानी teachers employees welfare fund committee का गठन किया गया है। समिति के अध्यक्ष होंगे जैक के उपाध्यक्ष यानी झारखंड एकेडमिक काउंसिल के उपाध्यक्ष इस समिति के यानी शिक्षक कर्मचारी कल्याण कोष समिति के अध्यक्ष होंगे। यह समिति गंभीर बीमारियों से पीड़ित शिक्षकों को इलाज के लिए राशि उपलब्ध कराएगी। आपको बता दें कि कल्याण कोष यानी वेलफेयर फंड के लिए मैट्रिकुलेशन और इंटरमीडिएट के छात्र से आवेदन के समय पाँच पाँच रुपये लिए जाते हैं और इससे ही शिक्षकों को भुगतान किया जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं Jharkhand Current Affairs से रिलेटेड रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रश्नों को और देखेंगे उसके व्याख्या को। पहला प्रश्न है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 पदक तालिका में Jharkhand का कौन सा स्थान था? तीसरा, सातवां, उन्नीसवां या चौबीसवां? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उन्नीसवां। खेलो इंडिया यूथ गेम्स पदक तालिका में Jharkhand का स्थान उन्नीसवां था। आइए इसके बारे में भी जानते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि खेल इंडिया यूथ गेम्स में Jharkhand को कुल तीन गोल्ड मेडल, एक सिल्वर, तीन ब्रॉन्ज के साथ कुल सात मेडल हासिल हुए हैं।
आपको बता दें कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स, जिसे पहले खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के नाम से जाना जाता था, अब खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो गया है और 2023 में इसका पांचवा संस्करण का आयोजन 30 जनवरी 2023 से 11 फरवरी 2023 के बीच किया गया। इसका आयोजन मध्य प्रदेश और नई दिल्ली के आठ शहरों के ग्यारह अलग अलग स्थानों पर आयोजन किया गया। आपको बता दें कि इस पदक तालिका में यानी खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 के पदक तालिका में पहला स्थान महाराष्ट्र का रहा। महाराष्ट्र ने कुल एक सौ इकसठ कुल एक सौ इकसठ पदक जीते हैं, जिसमें छप्पन गोल्ड, पचपन सिल्वर और पचास ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। वहीं हरियाणा का इस टैली में दूसरा स्थान रहा है और हरियाणा ने कुल 128 पदक जीते हैं, जिसमें 41 गोल्ड, 32 सिल्वर और 55 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। और उन्नीसवां स्थान झारखंड का रहा। झारखंड कुल सात पदक हासिल करने में सफल रहा है, जिसमें तीन गोल्ड शामिल है, एक सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के दूसरे नंबर प्रश्न को। निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी नदी के प्राकृतिक बालू के विकल्प के विकल्प के रूप में एक निर्मित बालू यानी मैन्युफैक्चर्ड सैंड बना रहा है, यानी बनावटी बालू बना रहा है? Option A Steel Authority of India Limited, option B Tata Steel Limited, option C Coal India Limited अथवा option D Adani Groups and Companies. दोस्तों, इस दूसरे प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी कोल इंडिया लिमिटेड। आइए इसके बारे में भी आपको डिटेल में बताते हैं। आपको बता दें कि कोल इंडिया लिमिटेड यानी सी I L नदी के प्राकृतिक बालू के विकल्प के रूप में निर्मित बालू बना रहा है, जिसे एम सैंड या मैन्युफैक्चर्ड सैंड भी कहा जाता है या बनावटी बालू भी कह सकते हैं। नदी की रेत का यह विकल्प होगा। आपको बता दें कि कोल इंडिया इसका व्यावसायिक उत्पादन शुरू करने जा रहा है। देश भर में कोल इंडिया की अनुषंगी कंपनियां यानी सब्सिडरीज एम सैंड प्रोजेक्ट शुरू करने जा रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि इसके लिए पहले चरण में सीसीएल के कथारा, जो कि बेरमो बोकारो में स्थित है, 500 क्यूबिक मीटर प्रतिदिन उत्पादन क्षमता वाला प्लांट लगाने जा रहा है और दिसंबर 2023 से इसके शुरू होने की भी संभावना है। वहीं इसके अलावा बीसीसीएल के बरोरा क्षेत्र, जो कि धनबाद में स्थित है, में 1000 क्यूबिक मीटर प्रतिदिन उत्पादन क्षमता वाला प्लांट लगाया जा रहा है, जिसमें जुलाई 2024 से उत्पादन होने की उम्मीद है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अब तीसरे नंबर प्रश्न को। आज का तीसरा नंबर प्रश्न है, झारखंड के अलग राज्य बनने के बाद नक्सल प्रभावित किस जिले में रात बिताने वाले हेमंत सोरेन राज्य के पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं? Option A Lohardaga, option B Paschimi Singhbhum, option C Palamu अथवा ऑप्शन डी लातेहार।
इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी लातेहार। आपको बता दें कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अलग राज्य बनने के बाद नक्सल प्रभावित लातेहार में रात बिताने वाले पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं। मुख्यमंत्री ने कई स्थलों का निरीक्षण किया और पूरी निश्चितता के साथ रात बिताई है। इससे पहले मुख्यमंत्री ने नक्सलियों से सुरक्षित शरणस्थली के रूप में कुख्यात बूढ़ा पहाड़ का दौरा कर सुरक्षा बलों का हौसला बढ़ाया था। इसके अलावा आपको बता दें कि उन्होंने लातेहार व चतरा जिले के संयुक्त विकास बैठक विकास की बैठक भी ली और इसके बाद अपने खतियानी जोहार यात्रा के कार्यक्रम में शामिल हुए। आपको ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री ने लातेहार में रात बिताकर यह संदेश देने का प्रयास किया है कि राज्य में हेमंत सरकार जमीन से जुड़ी हुई सरकार है और नक्सली उन्मूलन के लिए वचनबद्ध और कटिबद्ध है। चलिए अब देखते हैं अगले प्रश्न को। राज्यपाल रमेश बैस ने झारखंड छोड़ने से पहले 13 फरवरी 2023 को कितने विधेयक को मंजूरी दी है? दो, तीन, चार अथवा पाँच। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, तीन विधेयक को रमेश बैस ने मंजूरी दी है। आपको बता दें कि झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने झारखंड विधानसभा से पारित तीन विधेयकों को 13 फरवरी 2023 को मंजूरी दे दी है। यह तीन विधेयक हैं झारखंड नगरपालिका संशोधन विधेयक 2022 यानी झारखंड म्यूनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2022। दूसरा विधेयक है 2022 के यूजीसी रेगुलेशन के तहत स्टैट्यूट परिनियमन गठन यानी यूजीसी रेगुलेशन 2018 अमेंडमेंट रूल्स। और तीसरा है राज्य के निजी और सरकारी बीएड कॉलेजों में नामांकन और शुल्क निर्धारण के लिए परिनियम 2020 यानी statute 2020 for enrolment and fee determination in private and government BEd colleges के गठन से संबंधित विधेयकों को राज्यपाल की स्वीकृति मिलने के बाद अब राज्य सरकार अधिसूचना जारी कर इसे एक्ट बना देगी। इसके साथ ही आपको बता दें इन तीनों विधेयकों के बारे में। आपको बता दें कि नगरपालिका संशोधन विधेयक में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़े वर्ग के लिए रोटेशन सिद्धांत संबंधित प्रावधान को महापौर और अध्यक्ष पद के लिए हटा दिया गया है। अब संबंधित जाति की जनसंख्या के आधार पर क्षेत्र के महापौर व अध्यक्ष की सीटें निर्धारित की जाएंगी। इसके साथ ही आपको बता दें कि इसके साथ ही रांची नगर निगम में मेयर पद आदिवासी के लिए आरक्षित होगा। आदित्यपुर में भी मेयर का पद एसटी यानी शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, जबकि धनबाद शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व होगा। इसके अलावा दूसरा विधेयक की बात दूसरे विधेयक की बात करें तो राज्य के विश्वविद्यालयों में शिक्षकों और एकेडमिक स्टाफ की नियुक्ति के लिए स्टैट्यूट परिनियम गठन से संबंधित विधेयक को मंजूरी के बाद शिक्षक बहाली के लिए विश्वविद्यालय jpsc को रिक्वेजिशन भेज सकेंगे। वहीं प्रवेश परीक्षा निजी एवं सरकारी बीएड कॉलेजों में नामांकन और शुल्क से जुड़े विधेयक की मंजूरी के बाद अब राज्य के सभी बीएड कॉलेजों में दाखिले को Jharkhand combined entrance competitive examination board द्वारा परीक्षा ली जाएगी।
तो दोस्तों, ये था तीन विधेयक जिसे मुख्य राज्यपाल ने अनुमति दे दी है, यानी उसे स्वीकृत कर लिया है। आइए देखते हैं आज के नेक्स्ट प्रश्न को। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए झारखंड स्वास्थ्यकर्मी प्रोत्साहन सम्मान योजना के तहत कितने रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है? ऑप्शन ए पाँच दशमलव तीन छः करोड़ रुपए, ऑप्शन बी छः दशमलव तीन छः करोड़ रुपए, ऑप्शन सी सात दशमलव तीन छः करोड़ रुपए अथवा ऑप्शन डी आठ दशमलव तीन छः करोड़ रुपए। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए पाँच दशमलव तीन छः करोड़ रुपए। झारखंड स्वास्थ्यकर्मी प्रोत्साहन सम्मान योजना के लिए वर्ष 2022-23 में पाँच करोड़ छत्तीस लाख रुपए स्वीकृत किए गए हैं। आइए इसके बारे में भी आपको डिटेल में बताते हैं। दोस्तों, कर्मचारियों में प्रतियोगिता का स्तर बढ़ाने को लेकर राज्य सरकार ने झारखंड स्वास्थ्यकर्मी प्रोत्साहन सम्मान योजना की शुरुआत की है। योजना के तहत झारखंड सरकार स्वास्थ्य विभाग के में कार्यरत सरकारी और अनुबंध कर्मचारियों को राज्य, जिला और प्रखंड स्तर पर सम्मानित करेगी। इसके लिए राज्य स्तर पर 80, जिला स्तर पर 70 और प्रखंड स्तर पर 60% से ज़्यादा उपलब्धि हासिल करने वाले कर्मचारियों को प्रोत्साहन योजना का लाभ मिलेगा। इसमें वैसे कर्मचारियों को सम्मानित किया जाएगा जिन्होंने अपना व्यक्तिगत कार्य 60% से अधिक किया हो। आपको ये भी बता दें कि स्वास्थ्य विभाग में लगभग 110 से ज़्यादा विभिन्न योजनाएं संचालित हैं वर्तमान में। दोस्तों, आइए अब देखते हैं झारखंड से रिलेटेड वन लाइनर्स, पांच वन लाइनर्स को जो इम्पोर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला है, आदि महोत्सव का आयोजन 16 फरवरी से 27 फरवरी 2023 तक कहाँ किया जा रहा है? इसका उत्तर है नई दिल्ली में। झारखंड का पहला बर्तन बैंक का उद्घाटन किस जिले में किया गया? इसका उत्तर है गुमला जिला में। तीसरा प्रश्न है, अप्रैल 2022 में झारखंड के त्रिकूट पहाड़ियों में रोपवे पर केबल कार्स में फंसे 27 तीर्थयात्रियों को बचाने वाले किस हेलीकॉप्टर पायलट को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया? इसका उत्तर है योगेश्वर के कंडालकर को। चौथा प्रश्न है, Jharkhand forest soil health card जारी करने वाला कौन सा नंबर का राज्य बन गया है? दोस्तों, इसका सही उत्तर है एक, यानी पहला। फॉरेस्ट सॉयल हेल्थ कार्ड जारी करने वाला झारखंड देश का पहला राज्य बन गया है। झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी अजय कुमार सिंह कौन से नंबर के डीजीपी बनाए गए हैं? दोस्तों, आपको बता दें कि अजय कुमार सिंह झारखंड के तेरहवें डीजीपी यानी पुलिस निदेशक बनाए गए हैं। दोस्तों, आइए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को।
आज का अभ्यास प्रश्न है, महाराष्ट्र के नासिक में आयोजित 27वें national senior junior sub junior road cycling championship में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले Jharkhand के नारायण महतो किस जिले से हैं? Option A Bokaro, option B Ranchi, option C Chatra अथवा ऑप्शन डी धनबाद। दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट में दे सकते हैं और इसकी व्याख्या हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पूरे डिटेल के साथ। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक जुड़े रहिए Jharkhand Update के साथ। धन्यवाद।